नमस्कार, स्वागत करते हैं आप सभी का CUET INDIA के इस खूबसूरत परिवार में। तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं बहुत अच्छे होंगे और तैयारी भी बहुत जबरदस्त तरीके से कर रहे होंगे। तो पिछले वीडियो में हम लोग राजा, किसान और नगर वाला जो चैप्टर था उसका प्रैक्टिस सेट थर्ड किए थे और आज हम प्रैक्टिस सेट फोर करेंगे और एक अगले वीडियो में प्रैक्टिस सेट फाइव करेंगे, जिसमें हम गुप्ता साम्राज्य से जितने भी प्रश्न बनने वाला होगा उन सभी प्रश्नों को बहुत अच्छे से देखेंगे। तो आज जो हमारा टॉपिक यानी कि आज जो हमारा प्रैक्टिस सेशन फोर है, तो इसमें हम मौर्योत्तर काल से संबंधित जितने भी प्रश्न बनेगा, जो भी आपके परीक्षा की दृष्टि से काफी महत्वपूर्ण है, उन सभी प्रश्नों को करेंगे। और करने के बाद आप क्या करेंगे, किसी भी बुक को उठाएंगे, आप वहां से फिर आप भी प्रैक्टिस करेंगे, देखिएगा आपसे कितना प्रश्न आपसे बन पा रहा है। अगर आप सही तरीके से यहाँ से अगर थ्योरी भी पढ़ेंगे और थ्योरी के बाद जो प्रैक्टिस करवा रहे हैं, जो तरीका बता रहे हैं, उस तरीके से आप अगर फॉलो करेंगे तो निश्चित ही आप जो जिस भी बुक से लगाएंगे वहां से निश्चित ही हर प्रश्न आपसे लग जाएगा। एक आध प्रश्न को छोड़ करके लगभग सारे प्रश्न आपसे बन जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का पहला प्रश्न क्या है हमारा, देखिए आज का पहला प्रश्न हमारा क्या है, किस अभिलेख में रुद्रदामन प्रथम के विभिन्न उपलब्धियों का वर्णन, यानी कि उपलब्ध जो भी उपलब्धि है उसका वर्णित है। यानी कहने का अर्थ है रुद्रदामन प्रथम जो था उनके बारे में कौन सा अभिलेख है जिसके जिसके यानी कि उनके बारे में बहुत अधिक जानकारी देते हैं। पहला ऑप्शन हमारा जूनागढ़ अभिलेख, दूसरा ऑप्शन हमारा नासिक अभिलेख, तीसरा ऑप्शन हमारा भित्री अभिलेख और चौथा ऑप्शन हमारा सांची स्तूप। तो बताइए इनमें से कौन सा ऑप्शन है जो रुद्रदामन प्रथम के बारे में जानकारी देता है। तो बात करें बात करें जूनागढ़ अभिलेख के, तो जूनागढ़ अभिलेख ही इसका सही आंसर है। यानी कि जूनागढ़ अभिलेख से हमें किसके बारे में जानकारी मिलता है, रुद्रदामन प्रथम के बारे में जानकारी मिलता है। अगर बात करें ये कहाँ पड़ता है जूनागढ़ अभिलेख, यानी कि गुजरात राज्य से हमें ये मिला है। कहाँ से मिला है, गुजरात राज्य से मिला है। और ये बात करें किस भाषा में लिखा गया है, तो ये भाषा की बात करें तो ये संस्कृत भाषा में लिखा गया है। किस भाषा में लिखा गया है, संस्कृत भाषा में लिखा गया पहला अभिलेख माना जाता है। किसको, जूनागढ़ अभिलेख को। और इसी जूनागढ़ अभिलेख से रुद्रदामन के बारे में जानकारी मिलता है। तो चलिए चल देखिए यहाँ लिखा भी है, क्या लिखा है, गुजरात के जूनागढ़ से रुद्रदामन का एक अभिलेख प्राप्त हुआ। यानी कि गुजरात के जो जूनागढ़ है उससे यानी कि वहां से एक अभिलेख प्राप्त हुआ। किसके बारे में, रुद्रदामन से उससे जानकारी वहां से मिलता है। यहाँ देखिए यहाँ क्या लिखा है, यह विशुद्ध संस्कृत भाषा तथा ब्राह्मणी लिपि में लिखा गया है। आपको ये पॉइंट नोट डाउन करना है कि किस भाषा में लिखा गया। आपसे पूछेगा यही कि बताइए कि जूनागढ़ अभिलेख किस भाषा में लिखा गया है, यह संस्कृत का सबसे बड़ा अभिलेख कौन है, तो वहां भी हम जूनागढ़ अभिलेख को ही मानते हैं। यानी कि जूनागढ़ अभिलेख पहला अभिलेख है जो संस्कृत के संस्कृत के फॉर्म में लिखा गया था, यानी संस्कृत भाषा का प्रयोग उस अभिलेख में किया गया है। तो देखिए क्या लिखा गया कि यह विशुद्ध संस्कृत भाषा तथा ब्राह्मणी लिपि यानी ब्राह्मी लिपि में लिखा गया अभिलेख है। इसमें रुद्रदामन के वंशावली, विजयों और शासन और उसके व्यक्तित्व पर सुंदर चित्रण करता है, यानी कि सुंदर प्रकाश डालता है, उसके बारे में बहुत विस्तार से जानकारी देता है। तो चलिए ये प्रश्न समाप्त हुआ। अब चलते हैं दूसरे प्रश्न की ओर। देखिए आज का हमारा दूसरा प्रश्न है, बिना बेगार, यानी कि बेगार का अर्थ होता है ना बिना बेगार, यानी कि उसको पैसा देके, यानी कि उसे उसे बिना पैसे दिए काम नहीं करवा के, बल्कि उसको पैसा दे करके किसने सुदर्शन झील का जीर्णोद्धार करवाया, यानी कि जीर्णोद्धार का अर्थ होता है किसने उस सुदर्शन झील का मरम्मत करवाया, और भी पैसा दे करके, ऐसा नहीं कि फ्री में, यानी बेगार के रूप में नहीं, बल्कि बिना बेगार के, यानी कि उसको पैसा दे करके किसने सुदर्शन झील का मरम्मत करवाया। ऑप्शन दे रहा है चंद्रगुप्त मौर्य ने पहला ऑप्शन, दूसरा ऑप्शन हमारा बिंदुसार ने, तीसरा ऑप्शन हमारा अशोक ने, और चौथा ऑप्शन हमारा रुद्रदामन प्रथम ने। तो बताइए कौन बिना बेगार के सुदर्शन झील का जीर्णोद्धार यानी कि मरम्मत करवाया। तो बताइए, बात करते हैं रुद्रदामन की, तो रुद्रदामन ने ही जूनागढ़ अभिलेख का यानी क्या करते हैं, जो सुदर्शन झील था उसका मरम्मत करवाया था, वो भी अपने पैसे से। तो आपको बहुत सारा ऑप्शन मिलेगा जिसमें सुदर्शन झील का मरम्मत करवाया था, लेकिन बात करें कि बिना यानी पैसे दे करके खुद के खुद के पैसे से बिना बेगार के कौन करवाया था, तो आपको एक नाम याद रखना है, कौन? रुद्रदामन ने किया था। किसने किया था? रुद्रदामन प्रथम ने किया था। आ किसके कहने पे किया था? चंद्रगुप्त मौर्य के कहने पे ये चीजें किया गया था। तो चलिए देखिए हमारा तीसरा प्रश्न है, आज का तीसरा प्रश्न है, सूची वन सूची टू को यानी कि सुमेलित कीजिए, नीचे दिए कूट का सही उत्तर करिए, यानी कि यही कह रहा है कि यानी कि लिस्ट वन को लिस्ट टू से मेल के यानी कि मैच करवाइए कि कौन सा किससे कथन है, कि कौन सा कथन सूची वन और सूची टू कौन किससे मैच कर रहा है। तो ऐसे प्रश्न आपको करने का बहुत ही आसान तरीका बनाए थे, बताए थे कि किस तरीके से ऐसा प्रश्न को कर सकते हैं। अगर मान लीजिए चार में ऑप्शन में अगर एक भी ऑप्शन पता रहेगा तो कभी कभी एक ऑप्शन से ही हमारा ये ऐसे प्रश्न सही हो जाता है। अलग अगर अगर दो पता है तो मान लीजिए फिफ्टी से सेवेंटी फाइव यानी सेवेंटी फाइव परसेंट अगर आपका चांस बनता है कि आप ऐसे प्रश्न को सही कर ले जाएंगे, अगर दो ऑप्शन भी पता रहेगा तो। तो चलिए देखिए किस तरीके से ऐसा प्रश्न को करेंगे। एक तरीका बताते हैं, ये तरीका को फॉलो करिएगा, जब भी ऐसा प्रश्न आए तो यही तरीका के को फॉलो करते हुए आप उस प्रश्न को कीजिएगा, बहुत ही आसान तरीके से ऐसे प्रश्न आपसे बन जाएगा। देखिए आप इसमें किसके बारे में जानते हैं, गंडोफर्निस के बारे में हम आपको बताए थे, क्या बताए थे? इंडो ग्रीक, शक, पार्शियन, कुषाण बताए थे आपको ना। Indo Greek, Indo Greek, Indo Greek, Greek के बाद क्या आया था? इंडो ग्रीक के बाद देखिए बताए थे शक, शक के बाद क्या बताए थे? पार्शियन, क्या बताए थे? पार्शियन। इसके बाद क्या बताए थे? कुषाण, क्या बताए? कुषाण। तो इन सभी के बारे में हम बहुत विस्तार से बताए थे कि ये चारों वंश जो विदेशी आक्रमणकारी थे ये क्रम से आए थे, अपना अपना राज्य स्थापित किए थे। तो इसमें बताए थे जो पार्शियन थे, पार्शियन के बारे में आपको बता रहे थे, तो आपको बताए थे बस एक चीज याद रखिएगा गंडोफर्निस के बारे में कि इस वंश से संबंधित राजा जो थे गंडोफर्निस थे। तो आपको बताए थे, आपको ये चीजें याद भी होगा अगर आप वीडियो को देखे होंगे सही तरीके से। तो देखिए गंडोफर्निस की बात करें, गंडोफर्निस किससे संबंधित था? पार्शियन। अब पार्शियन को हम लोग पहलव भी कहते हैं। तो आपको यहाँ पे सी का ऑप्शन नंबर ए हो गया। देखिए सी का क्या हो गया? ऑप्शन नंबर ए। अब हम देखते हैं यहाँ पे सी का ऑप्शन नंबर ए कहाँ पे आता है। देखिए सी का ऑप्शन नंबर ए कहाँ पे आता है, देख लेते हैं, इसको इसको इरेज कर दे।
ताकि आप लोग आराम से देख पाए। देखिए सी का वन कह रहा है, तो सी का वन कहाँ पे, देखिए यहाँ पे क्या है, टू है, यहाँ पे क्या है, यहाँ पे देखिए हमारा यहाँ पे ऑप्शन नंबर टू है, यहाँ पे ऑप्शन नंबर टू है, यहाँ पे भी एक है, यहाँ पे भी एक है, यहाँ पे थ्री है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, पहला ऑप्शन तो हमारा नहीं हुआ, किसी भी हाल में पहला ऑप्शन नहीं होगा। अब बच गया हमारा चौथा ऑप्शन, दूसरा ऑप्शन को अभी होल्ड करेंगे क्योंकि तीसरा में ए है, और तीसरा ऑप्शन को भी होल्ड करेंगे कि यहाँ, क्योंकि यहाँ पे भी एक है। अब बात करें चौथा ऑप्शन, तो ये तो कतई नहीं होगा, ये कट गया, यानी कि पहला और चौथा ऑप्शन हमारा कट गया, बच गया हमारे पास दो ऑप्शन। अब दो ऑप्शन में देखेंगे कौन सा ऑप्शन हमारा सही है। अब बात करें बीम के बारे में, बीम के बारे में भी आपको पता होगा बीम कौन था, बीम कंडिफिशियस के बात कर रहा है। आपको बताए थे कि कुषाण जो था एक यूची जनजाति से संबंधित था। किस जनजाति से संबंधित था? यूची जनजाति से संबंधित था। इसको संगठित करने का काम किया था बीम कंडिफिशियस एवं कुजुल कुजुल कंडिफिशियस नामक दो व्यक्ति, यानी कि दो राजा थे। इसने क्या किया था, इन दो कुषाण साम्राज्य को संगठित करने का काम किया था। तो आपको बात कर रहा है बीम के बारे में, यानी बीम कंडिफिशियस के बारे में बात कर रहा है। तो वे कौन राजा थे? तो ये कुषाण थे। कौन थे? कुषाण थे। कौन थे? कुषाण थे। तो बताइए कि डी का क्या होगा हमारा, डी का हो गया हमारा ऑप्शन नंबर टू। तो डी का ऑप्शन नंबर टू हो गया। देखिए टू कहाँ पे, यहाँ पे भी टू है, यहाँ पे भी टू है, तो इससे हमारा बात नहीं बना। एक और ऑप्शन हमको देखना ही पड़ेगा, एक ऑप्शन अगर हमको देख लेंगे तो आराम से मेरा बन जाएगा। चलिए देखिए बात करते हैं रुद्रदामन के। तो रुद्रदामन कौन था, आपको बताए थे रुद्रदामन शक वंश का राजा था। क्या था? शक वंश के राजा था। यानी कि बी का क्या हो गया, बी का हमारा हो गया फोर। अब बात करें डेमेट्रियस किस वंश के शासक था, तो हिंद यवन शासक था। देखिए ए का क्या होगा थ्री, ए का क्या हमारा थ्री। देखिए अगर ऐसे हम बनाते तो पहले ऑप्शन से ही हमारा सही हो जाता, लेकिन आपको एक तरीका बताए थे, मान लीजिए आपको जानकारी ना हो डेमेट्रियस के बारे में, तब हम बताए थे कि किस तरीके से आप बना सकते हैं। वैसे आप बनाते तो डेमेट्रियस के बताते थे हिंद यवन बनाते तो पहले आपका सही हो जाता, लेकिन आपको तरीका बताएं कि अगर आपको चार राजा के बारे में, अगर किसी एक राजा के बारे में अगर आपको जानकारी हो तो आप पहले उसको बनाइए, इसके बाद जो नहीं जानकारी हो खुद स्वयं आंसर आ जाएगा। तो ए का क्या हुआ हमारा थ्री हो गया, बी का हमारा क्या हो गया फोर हो गया, सी का हमारा क्या हो गया वन हो गया, और डी का क्या हो गया हमारा टू हो गया। तो देखिए ए का थ्री, बी का फोर, टू का वन यानी थ्री का वन और डी का हमारा टू हो गया। तो ऑप्शन नंबर हमारा क्या हो गया, ऑप्शन नंबर यानी कि ऑप्शन नंबर हमारा क्या हो गया, ऑप्शन नंबर हमारा थर्ड हमारा सही आंसर हो गया। क्या कौन सा हो गया, ऑप्शन नंबर थ्री यानी कि हमारा सही आंसर हो गया। चलिए ऐसे प्रश्न को बहुत आराम से कर सकते हैं। देखिए फैक्ट वाला प्रश्न ही करना आपके लिए कठिन हो जाएगा, मिलान चिन्ह हो गया, करण कथन कारण हो गया, ये सब प्रश्न आपको आसान लगने लगेगा। जिस तरीके से हम कहेंगे बना, जिस तरीके जो तरीका हम आपको बताएंगे उस तरीके से अगर आप बनाएंगे तो, वरना वरना तो ऐसे हार्ड तो पड़ता ही है वो मिलान चिन्ह वाला, अगर आपको तरीके से नहीं करिएगा तो। देखिए जो हमारा चौथा नंबर प्रश्न है, प्राचीन भारत में निम्न में से किस एक ने नियमित रूप से सोने के सिक्के क्या क्या सोने के सिक्के चलाए? तो आपको पीछे जब सिक्के का इतिहास बताए थे तो हम आपको सबसे पहले बताए थे कि सबसे पहले सोने का सिक्के किसने जारी किया था। आपसे पूछे थे सोने के सिक्के, सबसे पहले सोने के सिक्के किसने जारी किया था? सोने के सिक्के, और सबसे पहले क्या होता है, सबसे पहले, सबसे पहले ये चीजें आपको हम बताए हैं पीछे थ्योरी वाले पर, यानी सबसे पहले सोने के सिक्के किसने जारी किया था, तो आपको बताए थे इंडो ग्रीक ने। किसने किया था? इंडो ग्रीक शासक ने। किसने किया था? इंडो ग्रीक शासक ने। और आपको बताए थे कि सबसे शुद्ध सोने के सिक्के किसने जारी किया था, तो वो बताए थे कुषाण ने। शब्दों पर, शब्दों पर ध्यान दीजिएगा, कह रहा कि सबसे पहले सोने के सिक्के किसने चालू किया था, तो इंडो ग्रीक ने। सबसे शुद्ध सोने के सिक्के किसने जारी किया था, तो बात करेंगे कुषाण की। तो आप, आपको दूसरा प्रश्न आपसे पूछेगा कि सबसे शुद्ध, सबसे शुद्ध, सबसे शुद्ध सोने के सिक्के, सोने के सिक्के किसने जारी किया है? सोने के सिक्के किसने जारी किया था? बात करें किस, कौन सा राजा की बात करेंगे? कुषाण की बात करेंगे। किसकी बात करेंगे? कुषाण राजा की बात करेंगे। किसकी बात करेंगे? कुषाण राजा की। देखिए अब हम कह रहे हैं कि सबसे ज्यादा सोने के सिक्के किसने चालू किया। देखिए पहला प्रश्न था हमारा, सबसे पहले सोने के किसने जारी किया, तो इंडो ग्रीक ने। सबसे शुद्ध सोने के सिक्के किसने जारी किया, तो कुषाण ने। और सबसे ज्यादा मात्रा में सोने के सिक्के किसने जारी किया, तो गुप्तों ने किया था। कौन किया था? गुप्तों ने। देखिए तीसरा प्रश्न हमारा, सबसे ज्यादा क्या कहते हैं, सबसे ज्यादा, सबसे ज्यादा सोने के सिक्के, क्या सोने के सिक्के, सोने के सिक्के किसने जारी किया, किसने जारी किया? तो बात करते हैं सबसे ज्यादा सोने के सिक्के किसने जारी किया, तो गुप्तों ने किया। किसने किया? गुप्तों ने। और एक पॉइंट और बताए थे जो कहीं भी आप किसी भी बुक में देखेंगे तो बहुत आसानी से नहीं मिलेगा, बहुत ढूंढना पड़ेगा तब ये चीजें जानकारी मिलेगा। बहुत सारा टीचर आपको ये सब के बारे में बताएगा भी नहीं। एक प्रश्न हमारा चौथा प्रश्न है कि सब, सब यहाँ पे ना सोना चांदी कुछ का बात नहीं किया जा रहा है, सबसे सिंपल में पूछेगा कि सबसे ज्यादा सिक्के किसने जारी किया। क्या आप प्रश्न पे ध्यान दीजिएगा, शब्दों पे ध्यान दीजिएगा। जब आप शब्दों पे ध्यान देंगे तो आपका प्रश्न आराम से सही हो जाएगा। कह रहे हैं कि सबसे ज्यादा सिक्के किसने जारी किया, यहाँ पर सोना न चांदा चांदी न तांबा न हीरा किसी चीज का नाम जिक्र नहीं किया जा रहा है, सिर्फ यहाँ पे पूछा जा रहा है कि सबसे ज्यादा सिक्के किसने जारी किया। क्या कह रहा है चौथा प्रश्न, सबसे ज्यादा, सबसे ज्यादा, सबसे ज्यादा, क्या कह रहा है, सबसे ज्यादा सिक्के, सबसे ज्यादा सिक्के, क्या कह रहा है, सबसे ज्यादा सिक्के किसने जारी किया था? तो बात करें मौर्यों ने किया था। किसने किया था? मौर्यों ने, यानी कि मौर्य वंश ने किया था। यहाँ पे चारों प्रश्न को ध्यान से देखिएगा। पहला प्रश्न हमारा, सबसे पहले सोने के सिक्के किसने जारी किया? इंडो ग्रीक ने। यहाँ से प्रश्न बनता है, इसलिए आपको बहुत बाकायदे तरीके से बता रहे हैं। और पीछे थ्योरी वाले पार्ट में आपको बहुत ही सुंदर तरीके से एक एक करके क्रम से और इसके विस्तार में भी पढ़े थे। अगर आप वो वीडियो आप नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट में जाइए, वहां देखिए, सब सब टॉपिक में नाम भी लिखा हुआ कि यहाँ पे ये टॉपिक है, ये टॉपिक है, ये टॉपिक है। आप देखिए, आराम से देखिए और बाकायदे आप इसका पीपीटी भी पा सकते हैं। Telegram चैनल ज्वाइन कर लीजिए, आगे जैसे भी जहां भी पीपीटी मिलेगा सभी सभी बातों का सूचित कर दिया जाएगा। लेकिन आप Telegram ज्वाइन कर लीजिए, वहां भी आपको पीपीटी मिलता रहेगा। देखिए क्या क्या कर रहा है, सबसे पहले सोने के सिक्के इंडो ग्रीक शासन ने, सबसे शुद्ध सोने के सिक्के कुषाणों ने, सबसे ज्यादा सोने के सिक्के गुप्तों ने, और सबसे ज्यादा सिक्के किसने चलाया था? तो मौर्यों ने। तो ये सब चीजें आप याद रखिएगा। चलिए देखिए ये प्रश्न हमारा क्या है, हमारा ये प्रश्न नजर डालते हैं, प्राचीन भारत में निम्न में से किस एक ने नियमित रूप से सोने के सिक्के चलाए? ऑप्शन में दे रहा है सातवाहन, क्या सातवाहन ने नियमित रूप से चलाया? तो जी नहीं, सातवाहन ने नहीं चलाया। बात कर रहे हैं शक की, तो शक ने भी नहीं चलाया। पार्शियन की, तो ये भी नहीं चला। तो कौन चलाया? कुषाण ने चलाया। कौन चलाया? कुषाण ने चलाया। तो ऐसे इस टाइप के जो क्वेश्चन होगा उसमें आप ऑप्शन पे डिपेंड करता है कि ऑप्शन क्या दिया जा रहा है। यहाँ पे गुप्त रहता, कुषाण रहता, तो ऐसे में कंट्राडिक्ट मतलब कि ऐसे में प्रश्न ही हमारा गलत हो जाता क्योंकि दोनों नहीं रहता। दोनों जब रहता था यहाँ पे सोना चांदी कुछ एक न एक सिंबल हमको देता कि इस तरीके से बताइए कि इसका ये सिंबल है, तो आप इस तरीके के सोच करके इससे बनाइए प्रश्न। तो इस, इसका प्रश्न का आंसर क्या होगा? कुषाण हो गया। चलिए चलते हैं नेक्स्ट पीपीटी पे, नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन पे। देखिए हमारा पांचवा नंबर प्रश्न है कि बुद्ध का यानी कि बुद्ध का किसके सिक्कों पर अंकन हुआ है, यानी कि महात्मा बुद्ध जो थे वो किसके सिक्के पे देखने को मिलता है, यानी कि किसका सिक्का है जिसपे महात्मा बुद्ध का चित्र देखने को मिलता है। सब सर शब्दों में समझिए। ऑप्शन दे रहा है बिम बिम कंडिफिशियस, दूसरा ऑप्शन दे रहा है नहपान, तीसरा ऑप्शन दे रहा है कनिष्क और चौथा ऑप्शन दे रहा है बुद्धगुप्त। तो आपको बात करें कनिष्क के बारे में तो आपको आगे हम पढ़ाएंगे ये सब चीजें, इसलिए यहाँ पे थोड़ा सा जिक्र कर दे। देखिए कनिष्क के शासनकाल में क्या हुआ था? चौथा बौद्ध संगीति हुआ था। क्या हुआ था? चौथा बौद्ध संगीति हुआ था। क्या हुआ था? चौथा बौद्ध संगीति हुआ था। तो क्या हुआ था ना, चौथा बौद्ध संगीति हुआ था। तो ये इस कि, किसके शासनकाल में हुआ था? कनिष्क के शासनकाल में हुआ था। और यहीं पे क्या हुआ था, हीनयान और महायान नामक दो भागों में बौद्ध संप्रदाय बढ़ चुका था। तो ये बात करें कि बौद्ध के सिक्कों यानी कि बुद्ध का फोटो किस पे मिलता है, किसके सिक्के पे? तो कनिष्क ही राजा है जिसके सिक्के पे बुद्ध का चित्र मिलता है। किसके राजा के? कि कौन से राजा? तो कनिष्क एक राजा है जिसके सिक्के पे हम देखते हैं महात्मा बुद्ध का भी चित्र देखने को हमें मिलता है। तो ये सब चीजें आप याद रखिएगा। चलिए देखिए कहां भी गया यहाँ पे कुषाण शासक कनिष्क के सिक्कों पर बुद्ध का अंकन मिलता है, यानी कि बुद्ध का चित्रण मिलता है हमें। चलिए देखिए आज का हमारा छठा नंबर प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस शासक को सर्वप्रथम सोने के सिक्के जारी करने यानी कि सर्वप्रथम सोने के सिक्के जारी करने का श्रेय दिया जाता है। सर्वप्रथम सोने के सिक्के जारी जारी करने का श्रेय दिया जाता है। देखिए अब बात करें तो ऐसे सर्वप्रथम सोने के सिक्के जारी करने का श्रेय दिया जाता है तो इंडो ग्रीक शासक को दिया जाता है, लेकिन यहाँ पर प्रश्न क्या है, प्रश्न को ध्यान से पढ़िएगा। निम्न में से किस शासक को किस शासक को सर्वप्रथम सोने के सिक्के जारी करने का श्रेय दिया जाता है। ऑप्शन देखिए, अब हम आएंगे ऑप्शन पे। ऐसे प्रश्न को करने के लिए सबसे पहले हम ऑप्शन को देखते हैं। पहला ऑप्शन क्या है? कुजुल कंडिफिशियस, दूसरा ऑप्शन हमारा बिम कंडिफिशियस, तीसरा ऑप्शन हमारा कनिष्क प्रथम और चौथा ऑप्शन है हुई हुइस्क हुइस्क। तो बताइए इनमें से कौन सा ऑप्शन हमारा सही होगा? तो बताइए। देखिए ऐसे प्रश्न को हम बताए थे कि आप कभी भी ऐसे प्रश्न को करेंगे तो आप जब भी ऐसे प्रश्न को करेंगे तो सबसे पहले ऑप्शन को देखेंगे। अगर यहाँ पे शासक, अगर यहाँ पे इंडो ग्रीक, शक, पार्शियन, कुषाण ऐसा दिया रहता तो सबसे पहले हम टिक करते इंडो ग्रीक की। लेकिन यहाँ पे बात कर रहा है सर्वप्रथम किस शासक ने सोने के सिक्के जारी किया, तो ये कुषाण राजा के बारे में बात कर रहा है। और कुषाण राजा में सबसे पहले किसने किया था? तो बिम कंडिफिशियस ने किया था। किसने किया था? बिम कंडिफिशियस ने किया था। देखिए शब्दों का ही उलट पुलट करके अगर आपको प्रश्न बनाएगा तो आपको कठिन लगेगा, लेकिन आप शब्दों को जब समझना समझना शुरू कर देंगे तो आपको प्रश्न बहुत ही आसान लगेगा और आप 50 प्रश्न में 40 प्रश्न तो आप आराम से कर ले जाएंगे।
इतने आपको अच्छे तरीके से हम बता रहे हैं, इतने सरल तरीके से समझा रहे हैं, ऐसे अगर आपको समझा रहे हैं, आप अगर अच्छे अगर से अच्छे से आप देखेंगे तो निश्चित ही आप 50 में 40 प्रश्न तो आराम से कर ले जाएंगे। और बात करें 40 में 50 तो कर ही ले जाएंगे, साथ में आपको पता है कि जीटी का भी एक टेस्ट होता है, यानी कि जीटी में जो 60 प्रश्न पूछा जाता है जिसमें 50 प्रश्न का उत्तर देना होता है, वहां पर अगर जनरल अवेयरनेस की बात करेंगे तो सबसे ज्यादा संख्या में पूछे जाने वाला प्रश्न जो है history का ही होता है। आप किसी भी परीक्षा को उठाकर देख लीजिए, कोई भी परीक्षा आप देखिए, वहां पे history का सबसे ज्यादा वेटेज होता है। कम से कम अगर 50 क्वेश्चन में कम से कम 12 से 13 प्रश्न, ये ऐसे नहीं बोल रहे, प्रीवियस ईयर प्रश्न में जाकर देखिए, प्रीवियस ईयर का जितना भी पेपर है उसमें आप देखिए, आपको खुद अंदाज लग जाए कि 12 से 13 प्रश्न अकेला history का रहता है। ज्योग्राफी पॉलिटी इकोनॉमिक्स मिला लेंगे तब जाके 20 पूरता है, लेकिन अकेला history 12 से 13 प्रश्न रहता है। तो अगर आप यहाँ पे अच्छे से पढ़ेंगे तो सोचिए वहां भी आपको बहुत ज्यादा बेनिफिट होगा। तो चलिए इसका आंसर क्या होगा हमारा, ऑप्शन नंबर बी हो गया। चलिए देखिए क्या कह रहा है, कुषाण शासकों में भीम कंडिफिसियस, क्या कह रहे हैं, भीम कंडिफिसियस ने सर्वप्रथम सोने के सिक्के, क्या किया, सोने के सिक्के जारी किए थे। कौन किए थे, भीम कंडिफिसियस ने। तो ये सब चीजें आपको कंफ्यूज नहीं होना है। चलिए देखिए आज का हमारा सातवां नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसने भारत में सिक, स्वर्ण सिक्कों का प्रचलन नियमित रूप से यानी कि नियमित उपयोग के लिए किया है। कहने का अर्थ है कि निम्नलिखित में से किसने भारत में स्वर्ण सिक्कों का प्रचलन नियमित यानी कि नियमित उपयोग के लिए किया था। देखिए ऑप्शन नंबर क्या दे, ऑप्शन क्या दे रहा है, भीम कंडिफिसियस दे रहा है, दूसरा ऑप्शन नंबर दे रहा है कुजुल कंडिफिसियस दे रहा है, तीसरा ऑप्शन दे रहा है कनिष्क दे रहा है, और चौथा ऑप्शन दे रहा है हर्मवीज दे रहा है। तो बताइए इनमें से कौन सा ऑप्शन हमारा सही होगा। देखिए बात करें कि स्वर्ण सिक्कों के सबसे पहले किसने जारी किया था, तब पर हम बात करते हैं भीम कंडिफिसियस के। और नियमित रूप से कौन प्रचलन किया था, कौन उपयोग में लाया था, तो वो भी हम बात करते हैं भीम कंडिफिसियस की बात करते हैं। किसका बात करते हैं, भीम कंडिफिसियस को। तो आप आराम से याद करेंगे भीम कंडिफिसियस कुषाण वंश का एक राजा था जिसने सबसे पहले सोने के सिक्के जारी किया और सोने का नियमित रूप से प्रचलन भी किए थे, यानी सोने के सिक्के का नियमित रूप से प्रचलन भी किए थे। तो आपको कंफ्यूज नहीं होना, और दोनों में एक ही नाम है तो आप आराम से याद भी रख सकते हैं। चलिए चलिए अब चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न पे। आठ नंबर प्रश्न हम देखते हैं। देखिए क्या कर रहा है, कई बार ये परीक्षा में पूछा गया। आप देखिए पहले क्या होता था, हर यूनिवर्सिटी अपना अपना एंट्रेंस अपने तरीके से लिया करते थे। उस समय BHU में ये कई बार ये प्रश्न पूछा गया है और कई बार तो JNU में भी ये प्रश्न पूछा गया है। देखिए क्या कह रहा है, यधे, क्या कह रहा है, यधे सिक्कों पर किस देवता का अंकन मिलता है, यानी कि यधे एक सिक्का है जिसमें किस देवता का अंकन मिलता है। ऑप्शन दे रहा है वासुदेव का, इंद्र का, मित्र का या कार्तिकेय का। तो बताइए इनमें से कौन सा ऑप्शन है जिसमें यधे सिक्के पर किसी देवता का चित्रण मिलता है। तो बात करें कार्तिकेय, क्या कार्तिकेय देवता जो था उसका चित्रण हमें मिलता है किस पे, यधे सिक्के पे मिलता है। तो ये फैक्ट वाली चीजें है, आप इसको याद रखेंगे। क्या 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 याद रखेंगे, यधे सिक्के पर कार्तिकेय का चित्र देखने को मिलता है। एक लाइन का आप याद रखेंगे, प्रश्न बनेगा, आप आराम से कर ले जाएंगे। देखिए इसमें जो पॉइंट आपको हाईलाइट करेंगे उसको आप विशेष ध्यान देंगे। देखिए यधे के प्रमाण, यधे के प्रमाण पुराणों हो गया, अष्टाध्यायी तथा बृहद संहिता इत्यादि ग्रंथों में, यानी कि इत्यादि ग्रंथों से प्राप्त होता है। क्या यधे के बारे में? इसका साम्राज्य दक्षिण पूर्वी पंजाब तथा राजस्थान के, क्या राजस्थान के बीच था। इसके सिक्कों पर कार्तिकेय का अंकन मिलता है। तो आपको यही पॉइंट याद रखना है, कार्तिकेय का अंकन मिलता है। आपको बात करें पुराणों की संख्या पीछे बताए थे ना, पुराणों की संख्या कितना है आप बताइए। पुराणों की संख्या बताए थे, उपनिषद की संख्या बताए थे, वेद की संख्या बताए थे, वेदांग की संख्या बताए थे, बताइए आप लोग बताइए। देखिए उपनि अगर बात करें पुराणों की संख्या तो पुराणों की संख्या है अठारह, कितना है? अठारह है। अगर बात करते हैं उपनिषद की संख्या तो उपनिषद की संख्या हमारा है एक सौ आठ, कितना है? एक सौ आठ। बात करें वेद की संख्या कितना है, पीछे आपको ये चीज बताएं फिर भी एक बार रिकॉल करवा देते हैं ताकि आप लोगों को वो चीजें सब याद रहे। वेद की बात करें तो वेद की संख्या है चार। कौन कौन सा वेद है? ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद। सबसे अंतिम वेद कौन है? तो अथर्ववेद। सबसे सबसे यानी कि प्राचीन वेद कौन सा है? तो ऋग्वेद। इसके बाद बात करें संगीत का, संगीत का वर्णन कहाँ मिलता है? तो सामवेद में। यज्ञ का वर्णन कहाँ मिलता है? यजुर्वेद में। ऋग्वेद में क्या मिलता है? तो ऋचाओं का वर्णन मिलता है। अथर्ववेद में क्या मिलता है? तो जादू टोना वशीकरण जितने भी इससे संबंधित जितने भी चीजें हैं वो हमें अथर्ववेद में देखने को मिलता है। तो ये सब चीजें आपको पिछले वीडियो में बहुत बाकायदे बहुत ही अच्छे तरीके से बताए थे, आप लोग उसको अवश्य ही देखें। चलिए तो आपको यहाँ पे क्या याद रखना है? कार्तिकेय के बारे में याद रखना है। चलिए क्या कर रहा है हमारा नौ, नौ नंबर प्रश्न जो है, कनिष्क के सारनाथ बौद्ध प्रतिमा अभिलेख की तिथि क्या था? यहाँ पे क्या कह रहा है, कनिष्क के सारनाथ बौद्ध प्रतिमा अभिलेख की तिथि क्या था? यहाँ पे आप, आपको ये नहीं पूछ रहा है कि कनिष्क का राजरोहण कब हुआ था, यहाँ पे पूछ रहा है कि जो कनिष्क के द्वारा सारनाथ में जो बौद्ध प्रतिमा स्थापित किया गया था उसके अभिलेख की तिथि क्या है। तो यहाँ पे प्रश्न को घबराना नहीं, यहाँ पे अठहत्तर ईस्वी भी दिया है, अंठानवे दिया, इक्यासी दिया, एक सौ इक्कीस दिया। तो आप हम लोग हम जानते हैं कि आप लोग डायरेक्ट अठहत्तर पे टिक करेंगे, लेकिन यहाँ पे प्रश्न को ध्यान से पढ़िए, कनिष्क के सारनाथ बौद्ध प्रतिमा अभिलेख की तिथि क्या थी। यहाँ पे कनिष्क के राजरोहण की बात नहीं किया जा रहा है। अगर राजरोहण की बात किया जाता है यानी कि गद्दी पे बैठने की बात किया जाता है या शक संवत की बात किया जाता है, तब हम अठहत्तर ईस्वी को मारते हैं। किसको मारते हैं? अठहत्तर ईस्वी को। लेकिन यहाँ पे कह रहा है बौद्ध प्रतिमा अभिलेख की तिथि क्या थी, तो बात करें इक्यासी ईस्वी, यानी कि इक्यासी ईस्वी में बौद्ध प्रतिमा की तिथि है। क्या है? इक्यासी ईस्वी। तो आपको ये फैक्ट वाली चीजें हैं, आप इसको याद रखेंगे और बहुत ही बहुत ही शब्दों का बहुत अच्छे तरीके से देखेंगे कि ये पूछा क्या जा रहा है। चलिए अब चलते हैं नौ नंबर प्रश्न पे। देखिए थोड़ा पानी पी ले। देखिए हमारा दस नंबर प्रश्न क्या है, शक संवत, जो पीछे आपको बताया शक संवत कब प्रारंभ किया गया था। तो आप ये बहुत बार आप चर्चा में सुनेंगे, बहुत बार आप देखे भी होंगे, आपको ये चीजें पता भी होगा। हमको यहाँ तक उम्मीद करते हैं कि आपको ये चीज पता भी होगा और आप हमारा जो वीडियो देखे होंगे, जो हमारा वीडियो था, था मौर्योत्तर काल पे, अगर वो भी वीडियो देखे होंगे तो आपको बाकायदे पता होगा कि शक संवत का तिथि क्या था।
देखिए शक संवत की तिथि की बात करें तो अठहत्तर ईस्वी किसके द्वारा शुरू किया गया था? कनिष्क के द्वारा। किसके द्वारा शुरू किया गया था? कनिष्क के द्वारा। तो आपको ये सब चीजें याद रख करना है, कनिष्क के द्वारा शुरू किया गया था क्या? अठहत्तर ईस्वी में। चलिए देखिए क्या कह रहा है, कुछ पॉइंट जो हम आपको हाईलाइट करेंगे उसको अवश्य विशेष ध्यान देकर के फोकस कीजिएगा, उसको चीजें उस चीजों को आप नोट डाउन करने का भी प्रयास करिएगा। देखिए जैन ग्रंथ के अनुसार क्या कह रहा है, जैन ग्रंथ के अनुसार विक्रमादित्य यानी कि संतावन ईसा पूर्व, आपसे पूछेगा कि विक्रम संवत, आपसे एक और प्रश्न बता रहा है कि विक्रम संवत की बात करें तो वो संतावन बीसी यानी बिफोर क्राइस्ट यानी ईसा पूर्व, और ईस्वी अगर बात करें शक संवत की तो ईस्वी, ये चीजें बहुत कंफ्यूज रहता है। देखिए कभी कभी आप देख देगा ना ऑप्शन देगा कि शक संवत की शुरुआत कब हुआ था, आपको देगा ना अठहत्तर बीसी, क्या देगा बीसी और अठहत्तर एडी यानी कि एनो डोमिनी और बिफोर क्राइस्ट, जो जो पीछे आपको बताया है कि ईसा मसीह के जन्म से पहले की चीजों को हम ईसा पूर्व कहते हैं और ईसा मसीह के जन्म के बाद को हम ईस्वी कहते हैं, जिसको अंग्रेजी के शब्दों में बात करें तो एनो डोमिनी कहते हैं, और अगर, अगर हम बात करें हिंदी के शब्दों में तो ईस्वी कहते हैं। इसी तरीके से अगर इंग्लिश के शब्दों में बीसी की बात करें कि बिफोर क्राइस्ट, अगर बात करें हिंदी में तो ईसा पूर्व कहते हैं। देखिए ए, ए, बीसी और एडी दोनों दिया रहेगा, आप कंफ्यूज होकर बीसी पे टिक कर देंगे, लेकिन आपको ध्यान रहे कि बीसी की बात नहीं हो रहा है, यहाँ पे एडी की बात हो रहा है कि एनो डोमिनी यानी कि ईस्वी की बात हो रहा है। किसकी बात हो रहा है? ईस्वी की बात हो रहा है। तो आपको ये चीजें ध्यान देना है, बहुत अच्छे तरीके से ध्यान देना है कि ईस्वी में ये बात हो रहा है। चलिए, और अगर विक्रम संवत की बात करें तो विक्रम संवत की बात करें तो ये बीसी में हो रहा है, विक्रम संवत की बात करें तो ये बीसी की बात करें यानी कि ईसा मसीह के जन्म के पहले। तो चलिए देखिए क्या कर रहा है, जो पॉइंट पर नोट डाउन करेगा उस पर विशेष ध्यान दीजिएगा। देखिए क्या कर रहा है, उत्तराधिकारी यानी कि 135 विक्रम यानी कि 135 विक्रम संवत में शकों ने पराजित कर इसके उपलक्ष्य में शक संवत चलाया, यानी क्या कर रहा है, शक संवत चलाया। इस प्रकार यानी कि इस प्रकार देखते हैं कि इसकी प्रारंभिक तिथि 135 माइनस संतावन यानी कि 78 ईस्वी आती है। अधिकांश इतिहासकार ने यानी कि अधिकांश इतिहासकार ने कुषाण शासक कनिष्क को इसका प्रवर्तक माना, जो आपको पीछे हम बता भी चुके हैं कि जो कुषाण शासक कनिष्क था उसने शक संवत का प्रारंभ किया था। उन्हीं के शासनकाल में चौथी बौद्ध संगीति भी हुआ था, जो कहाँ हुआ था आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा, जो आगे हम पढ़ाएंगे अभी बताया नहीं है, इसलिए अगर आपको जानकारी हो तो आप बता सकते हैं। चलिए देखिए विक्रम एवं शक संवतों में कितना अंतर है, यानी कि विक्रम संवत और शक संवत में कितने वर्षों का अंतर है, आप कैसे निकालेंगे, जब हमको डेट याद रहेगा तभी हम निकाल पाएंगे। देखिए बात करते हैं इसको निकालने का हम बताते हैं, कई बार आप प्रश्न भी बनता है विक्रम संवत एवं शक संवत में कितना अंतर है। विक्रम संवत की बात करें तो क्या था संतावन बीसी, और ए, ए, शक संवत की बात करें तो कितना था अठहत्तर एडी। देखिए आपको ये चीज तो पता होगा, मान लीजिए यहाँ पे शून्य देते हैं, इससे पीछे क्या था हमारा बीसी था, इससे पीछे क्या था बीसी था, इसके आगे क्या था हमारा एडी था, एडी था। तो क्या यहाँ पे अठहत्तर है, यहाँ पे संतावन है। तो देखिए दोनों को जब जोड़ेंगे तभी इसका दोनों का हमारा अंतर पता चलेगा कि कितना अंतर है। दोनों को जब जोड़ेंगे तभी, क्योंकि ये पीछे से चला इधर ही जाना है हमको, तो दोनों को हम ऐड कर देंगे। क्या करेंगे, बीसी और एडी के दोनों को ऐड कर देंगे तो हमारा आंसर निकल के आ जाएगा। देखिए क्या हो गया, आठ और सात कितना होता है पंद्रह, सात और पांच कितना होता है बारह, बारह एक तेरह, यानी कि एक सौ पैंसठ यानी एक सौ पैंतीस वर्ष। कितना हो गया एक सौ पैंतीस वर्ष। तो यहाँ पे एक सौ पैंतीस वर्ष क्या दिया है, एक सौ पैंतीस वर्ष ऑप्शन नंबर बी दिया है। तो इस तरीके से टिक कर सकते हैं। आप आराम से पूछ सकते हैं, कई कई बार पूछ देगा ना शक संवत का दे देगा, आपसे पूछेगा कि विक्रम संवत में ये वर्ष क्या होगा। जैसे मान लीजिए 2024 है तो 2024 में विक्रम संवत के अनुसार कितना वर्ष होगा, शक संवत के अनुसार कितना वर्ष होगा, तो इस तरीके से प्रश्न बनता है। तो आप एक बार उसको भी ध्यान देंगे, इस ये जो फॉर्मूला है इसको याद रखेंगे, आप आराम से बना लेंगे। चलिए देखिए क्या कर रहा है यहाँ पे, देखिए विक्रम संवत कब से प्रारंभ हुआ। देखिए पीछे अभी तुरंत बताए थे कि विक्रम संवत कब प्रारंभ हुआ था, प्रारंभ हुआ था, शक संवत कब शुरू हुआ था। तो ये सब चीजें जो छोटी छोटी चीजें उसको बहुत अच्छे तरीके से ध्यान रखिएगा, क्योंकि चार चार स्टेटमेंट पांच पांच स्टेटमेंट बनाकर पूछेगा, उसमें आपको पूछ सकता है कि शक संवत की शुरुआत अठहत्तर ईस्वी में हुआ था, विक्रम संवत की शुरुआत संतावन ईस्वी में हुआ था, दो इनमें से दोनों कथन सही है या इनमें से कोई भी कथन सही नहीं है। तो आप ऐसे प्रश्न को जब जानते रहेंगे तभी बना पाएंगे। देखिए बात करें विक्रम संवत के, अभी तुरंत आपको बताए थे कि संतावन ईसा पूर्व यानी संतावन बीसी इसका शुरुआत हुआ था। चलिए अब देखिए क्या कह रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा वर्ष दिसंबर 2009 में शक संवत का वर्ष होगा। देखिए अभी हम तुरंत बताए थे, थे ना कि ऐसा प्रश्न पूछा जाता है, पूछ रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा वर्ष दिसंबर 2009 में शक संवत का वर्ष होगा। चार ऑप्शन दिया हुआ हमारा, उन्नीस सौ इकतीस, उन्नीस सौ बावन, दो हजार, दो हजार छियासठ और दो हजार सतासी। तो पहले हमको पता है कि दो हजार छियासठ तो होगा नहीं, दो हजार सतासी तो होगा नहीं, क्योंकि ऐड करके देख सकते हैं। अब देखिए कैसे बनाएंगे, तो दो हजार नौ दिया है तो हम यहाँ पे ऐड करेंगे, ऑप्शन के हिसाब से बनाएंगे। देखिए उन्नीस सौ इकतीस यहाँ पर लिख लेंगे, उन्नीस सौ इकतीस पहला ऑप्शन। अब जोड़ेंगे कितना, अठहत्तर। यहाँ शक संवत की बात कर रहा है, क्या देख रहा है, शक संवत। अगर विक्रम संवत की बात करते हैं तो संतावन बीसी घटाते, लेकिन शक संवत की बात कर रहा है तो यहाँ पर हम अठहत्तर ऐड करेंगे। देखिए ये आठ है कितना होता है, नौ होता है, सात तीन कितना होता है, दस होता है, दस का क्या होता है, जीरो होता है, नौ एक कितना होता है, दस, दस का जीरो होता है, एक एक इसमें हासिल एक तो क्या हो गया, दो हो गया। यानी कि देखिए पहला ऑप्शन दो हजार नौ, और दो हजार नौ जो होगा वो कब होगा, तो उन्नीस सौ इकतीस वाला जो ईस्वी अगर लेंगे तो पहला ऑप्शन हमारा सही होगा, क्योंकि उन्नीस सौ इकतीस ईस्वी में जो कैलेंडर होगा वो दो हजार नौ में शक संवत कहलाएगा। तो आपको ये भी प्रश्न क्लियर हो गया। चलिए देखिए आज का हमारा चौदह नंबर प्रश्न है, अश्वघोष किसका समकालीन था। ऐसा प्रश्न कई बार परीक्षा में पूछा जाता है, किसका कौन समकालीन है, यानी कि गुप्तों के समकालीन कौन है, कुषाणों के समकालीन कौन है, मौर्यों के समकालीन कौन है, मगध पर जो शासन किया था उसके समकालीन कौन है। ऐसे प्रश्न बहुत बार पूछा जाता है। तो ऐसे प्रश्न को बहुत ही बारीकी से पढ़िएगा, और ये छोटे छोटे जो मिस्टेक होता है ना, वही मिस्टेक हमसे माइनस मार्किंग करवाता है। तो ये छोटे छोटे गलतियां जो होता है, यानी छोटी छोटी जो गलतियां होता है उस पर विशेष ध्यान देना है। अगर आप छोटी छोटी गलतियों पर विशेष ध्यान देंगे तो निश्चित ही आप पचास में चालीस प्रश्न कर लेंगे। चलिए देखिए क्या कह रहा है, अश्वघोष किसके समकालीन था। बात करें अशोक के, कनिष्क के, चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य के या हर्षवर्धन की। तो बताइए अश्वघोष किसके समकालीन था। तो आपको ये प्रश्न आपको पता होगा कि कनिष्क के, के समकालीन अश्वघोष था। क्या किसके समकालीन था, कनिष्क। कनिष्क कौन थे, कनिष्क जो थे कनिष्क वंश के संस्था, कनिष्क वंश के संस्थापक नहीं थे, बल्कि कनिष्क जो जो साम्राज्य था उसके एक शक्तिशाली राजा हुए थे, जो रेशम मार्ग के लिए फेमस है। चौथी बौद्ध संगीति इसके द्वारा शुरुआत हुआ था। महात्मा बुद्ध का क्या क्या था, छवि अपने मुद्रा में अंकन किए थे और क्या किए थे, और भी कुछ कुछ जो विशेषता है बताइए आप लोग, क्योंकि सारा विशेषता कनिष्क के बारे में हम बताए थे। तीन चार पॉइंट तो आपको निश्चित ही याद रखना है। शक संवत की शुरुआत किया था अठहत्तर ईस्वी में, चौथी बौद्ध संगीति हुआ था इसके शासनकाल में। इसके बाद क्या किए थे, रेशम मार्ग के लिए भी ये जाने जाते हैं। तो ये तीन चार पॉइंट आपके इनके बारे में याद रखना है। चलिए हमारा पंद्रह नंबर प्रश्न क्या है, निम्नलिखित में से कौन एक कनिष्क के दरबार से संबंधित नहीं है। देखिए क्या कह रहा है, नहीं है, है कहता आप तुरंत अश्वघोष टिक कर देंगे, लेकिन गलत हो जाएगा। यहाँ पे प्रश्न को बारीकी से पढ़िएगा, कनिष्क के दरबार में संबंध नहीं है, यानी कनिष्क के दरबार से संबंधित नहीं है। हाँ पूछा जाता तो हम बताते, लेकिन यहाँ पर नहीं पूछा जा रहा है। ऐसे में क्या होता है, चार ऑप्शन दिया रहता है, चार ऑप्शन में तीन ऑप्शन उसके दरबार से होते हैं, लेकिन एक जो होता है हमारा वो उसके दरबार से संबंधित नहीं होते हैं। तो वैसे प्रश्न को ही हमें, वैसे ऑप्शन को हमें टिक करना है। देखिए बात करें अश्वघोष की, तभी तुरंत बताए थे कि अशोक किसके दरबारी कवि थे, यानी कि दरबार में रहते थे तो कनिष्क के दरबार में रहते थे। तो पहला ऑप्शन तो हमारा होगा नहीं, तो पहला को हम काट कर देंगे, कट कर देंगे। नागार्जुन, नागार्जुन भी किसके दरबारी कवि थे, कनिष्क के ही दरबारी कवि थे। बात करें चरक के, चरक क्या लिखे थे, चरक संहिता लिखे थे, जो किसके दरबार में रहते थे, कनिष्क के दरबार में रहते थे। बात करें पंतजलि के, तो पंतजलि इनके दरबार में नहीं रहा करते थे। पंतजलि किसके दरबार में रहते थे, शुंग वंश के जो राजा थे उनके दरबार में ये रहा करते थे। यानी कि शुंग वंश के राजा कौन थे, पुष्यमित्र शुंग। कौन थे, पुष्यमित्र शुंग थे, उनके दरबारी कवि थे। और पंतजलि जो थे वो पंतजलि एक पुस्तक की भी रचना किया था, जिसका हम बात करें महाभाष्य, महाभाष्य क्या लिखे थे, महाभाष्य नामक पुस्तक के लेखक कौन है, तो बताएंगे पंतजलि। चलिए देखिए हमारा सोलह नंबर प्रश्न है, पुष्यमित्र शुंग के द्वारा यानी पुष्यमित्र शुंग द्वारा दो अश्वमेध यज्ञ किए गए किए जाने के बारे में जानकारी मिलता है, यानी कि जानकारी किस लेख से हमें मिलता है। कहने का ये अर्थ है कि पुष्यमित्र शुंग द्वारा जो दो अश्वमेध यज्ञ करवाए गए थे वो हमें किस अभिलेख से जानकारी मिलता है, यानी कैसे पता चलता है कि अश्व जो पुष्यमित्र शुंग थे वो दो अभिलेख यानी कि दो अश्वमेध करवाए थे। कोई तो साक्ष्य होगा, कोई तो जानकारी होगा जिससे हमें पता चलता है। तो ऑप्शन दे रहा है हमारा सारनाथ अभिलेख से यानी कि सारनाथ लेख से, या अयोध्या लेख से, बेसनगर लेख से, या हाथी गुम्फा अभिलेख से। बात करें हाथी गुम्फा अभिलेख की, तो हाथी गुम्फा अभिलेख कहाँ है, खरवेल राज कलिंग यानी कलिंग राज खरवेल के बारे में जानकारी मिलता है। बेसनगर अभिलेख कहाँ है, तो मध्य प्रदेश में बात करते हैं। अयोध्या लेख कहाँ है, यूपी में पड़ता है। सारनाथ अभिलेख ये भी यूपी में पड़ता है। देखिए ये मैं बात करें कि दो अश्वमेध यज्ञ किए जाने के बारे में जो जानकारी मिलता है हमको अयोध्या से मिलता है, यानी कि अयोध्या लेख से हमें इसके बारे में जानकारी मिलता है। देखिए क्या कर रहा है, पुष्यमित्र शुंग अंतिम मौर्य शासक जिसका नाम क्या था, बृहद्रथ। क्या था, बृहद्रथ, जो आपको पीछे हम बताए थे, बृहद्रथ के सेनापति था। किसका सेनापति था, जो पुष्यमित्र शुंग जो था वो अंतिम मौर्य शासक बृहद्रथ का सेनापति था। इसने एक सौ चौरासी ईस्वी यानी कि एक सौ चौरासी ईस्वी में बृहद्रथ की हत्या कर दी और शुंग वंश की स्थापना किया। क्या किया, शुंग वंश की स्थापना किया। किसने किया, पुष्यमित्र शुंग ने। किसकी हत्या करके, बृहद्रथ के हत्या करके। देखिए अयोध्या लेख से यानी कि अयोध्या लेख से ज्ञात होता है कि इसने दो अश्वमेध यज्ञ किए थे। तो आपको ये चीजें क्लियर हो गया कि पुष्यमित्र शुंग ने शुंग वंश की स्थापना किया, किसके हत्या करके? बृहद्रथ की हत्या करके। बृहद्रथ कौन थे? मौर्य वंश के अंतिम राजा थे। कब किए थे? 184 ईस्वी में। इस तरीके से अगर आप याद रखेंगे ना तो निश्चित ही आप कर ले जाएंगे, यकीन मानिए आपसे एक भी प्रश्न नहीं छूटेगा। चलिए देखिए आज का हमारा सत्रह नंबर प्रश्न है, शुंग वंश के बाद किस वंश ने भारत पर राज किया? देखिए इसके बारे में तो आप आराम से बताएंगे, हम नहीं बताएंगे। आपको इतना बार वो ट्रिक याद करवा चुके हैं कि आपको तो क्रम तो आप भूलेंगे ही नहीं, कभी नहीं भूलेंगे। क्या ट्रिक था बताइए आप लोग, आपको तो ट्रिक बहुत अच्छे से बताए थे, कई बार बताए थे। क्या था ट्रिक एक बार फिर से बता दे रहे हैं ताकि आप लोग जो नए विद्यार्थी होंगे उसके लिए भी बेनिफिट होगा। ट्रिक क्या था? हसीन, क्या था? हसीन मशूक शाह। क्या था? हसीन मशूक शाह। देखिए यहाँ पे बहुत बार आपको लिख चुके हैं तो यहाँ पर लिखेंगे नहीं, बस मोटा मोटी सुन लीजिए। देखिए ह से क्या था हमारा हर्यक वंश था, स से क्या था हमारा शुंग वंश था, क्या था शिशुनाग वंश था, न से क्या था नंद वंश था, म से क्या था मौर्य वंश था, स से क्या था, स से हमारा था शुंग वंश, क्या था हमारा शुंग वंश था। और क से क्या था हमारा कण्व वंश था, क्या था कण्व वंश, सात से क्या था हमारा सातवाहन वंश, क्या था सातवाहन वंश। ये सब चीजें बहुत बार आपको बता चुके हैं पिछले वीडियो में, जितना भी वीडियो देखेंगे उन सभी वीडियो में आपको एक बार तो चर्चा किए ही किए हैं। आज फिर से एक बार चर्चा कर दे रहे हैं ताकि आप कभी भूलेंगे नहीं। जब भी चर्चा आएगा आपको पूछेगा कि तो आपको जब भी आपसे पूछेगा कि मगध में कौन सा वंश शासन किया, आप हम हमसे पढ़े हुए हैं तो ये ट्रिक को याद रखिएगा, तुरंत बताइएगा कि हसीन मसूक शाह, हर्यक वंश, शिशुनाग वंश, नंद वंश, मौर्य वंश, शुंग वंश, कण्व वंश, सातवाहन वंश। इस तरीके से बोलिएगा कि सामने वाले घबरा जाए कि कहाँ से पढ़ा है भाई। चलिए देखिए यहाँ पे बात कर रहा है शुंग से, यानी कि शुंग वंश के बाद कौन सा वंश है? कण्व वंश। तो यहाँ पे पूछ रहा है ना कि किस वंश, यानी शुंग वंश के बाद किस वंश ने भारत पर विराज किया, तो ऑप्शन में आराम से बना लेंगे कौन किया था, कुछ कण्व ने किया था, जिसको कण्वा भी कहते हैं या कण्व भी कहते हैं। किसने किया था? कण्व या कण्वा ने किया था। चलिए अब देखिए यहाँ पे देखिए क्या कह रहा है, शुंग वंश का अंतिम राजा कौन था? शुंग वंश का एक अंतिम राजा था। अंतिम राजा के बारे में थोड़ा सा नाम अगर याद रखेंगे तो ज्यादा बेनिफिट होता है। कई बार पूछ लेता है कि शुंग वंश के अंतिम राजा कौन था, तो ऐसे प्रश्न कई बार बनता है, तो एक बार देखे रहेंगे तो ज्यादा सही रहेगा। शुंग वंश के अंतिम राजा था देवभूति। अपने आमत्य यानी कि जो अपना आमत्य था वासुदेव के, वासुदेव के षड्यंत्रों यानी कि षड्यंत्रों द्वारा मारा मार डाला गया। कहने का ये अर्थ है कि जो वासुदेव थे, वासुदेव कौन थे? कण्व वंश के संस्थापक थे। इसने किसकी हत्या करवाई? देवभूति की। कैसे करवाई? अपने षड्यंत्र के जाल में फंसा करके उसके हत्या करवा दिया गया। और क्या करा, वासुदेव ने जिस नवीन राजवंश की नींव डाली यानी कि नए राजवंश की स्थापना किया, उसको हम कहते हैं कण्व वंश। क्या कहते हैं? कण्व वंश या कण्व, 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 कण्वायन वंश के नाम से भी जाना जाता है। लेकिन आप याद रखिएगा कि कण्व भी ऑप्शन में रहेगा, ज्यादातर कण्वायन नहीं रहेगा। कई बार आप देखेंगे तो कण्व भी देखने को मिलता है। शुंगों के समान यानी कि शुंगों के समान यह भी ब्राह्मण वंश था, यानी कहने का अर्थ है कि जो शुंग वंश था उसके समान ये भी ब्राह्मण वंशी था। तो आपको ये सब चीजें याद रखिएगा। चलिए आज का अठारह नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा शासक वर्ण व्यवस्था का रक्षक कहा जाता है? यानी कि वर्ण व्यवस्था के बारे में तो आप जानते हैं कि ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र। क्या था? ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र, उसका रक्षक कहा जाता है। यानी कि उसका फिर से अच्छे तरीके से रक्षा किया, उसको बहुत व्यवस्थित तरीके से बनाए रखा। कौन सा राजा था? ऑप्शन दे रहा है पुष्यमित्र शुंग ने, ये तो एक ब्राह्मण थे। खारवेल, और इसके बाद दूसरा नंबर है, तीसरा ऑप्शन है गौतमी पुत्र शातकर्णी, वासुदेव या समुद्रगुप्त। हमको पता है कि आप लोग तुरंत आप मारेंगे पुष्यमित्र शुंग के, क्योंकि पुष्यमित्र शुंग ब्राह्मण थे और ब्राह्मण आपको लगा कि ब्राह्मण थे तो यही क्या किए थे, वर्ण व्यवस्था का रक्षा किए थे, किंतु आप गलत हो जाएंगे। आप तुरंत टिक करेंगे तुरंत टिक करेंगे पुष्यमित्र शुंग, क्योंकि आप हमको जानते हैं कि आपको दिमाग में वही चल रहा होगा जो मेरे दिमाग में चल रहा है, लेकिन ये गलत है। पुष्यमित्र शुंग ने इसका रक्षा नहीं किया था, बल्कि कौन किया था? गौतमी पुत्र शातकर्णी ने किया था। कौन किया था? गौतमी पुत्र शातकर्णी ने किया था। आपको किस लिए पुष्यमित्र शुंग का नाम दिया? क्योंकि पुष्यमित्र शुंग ब्राह्मण थे, तो आपको ऐसा लग रहा है कि वो ब्राह्मण थे तो वही इनका रक्षा किए होंगे, लेकिन ऐसा नहीं है। कौन किए थे? पुष्यमित्र शुंग किए थे। तो आपको ये सब चीजें बारीकी से पढ़ना है और ध्यान पूर्वक उसको बार बार प्रैक्टिस करिए, क्योंकि यही सब पॉइंट जो होता है आप गलत करके आते हैं, लेकिन आप परीक्षा हॉल में आपको लगेगा ना अरे सब सही करके आए, लेकिन जब बाहर आपका रिजल्ट आता है तो आप देखते हैं कि मैंने पचास प्रश्न में आपको लगता है कि चालीस प्रश्न तो कंफर्म सही करके आए हैं आए हैं, लेकिन जब परीक्षा आता है तो देखते हैं कि आपके पच्चीस प्रश्न सही है, छब्बीस प्रश्न सही है, तो आप बहुत ज्यादा डिप्रेशन में चले जाते हैं कि आखिर कैसे हो गया। तो यही छोटी छोटी गलतियां जो होता है वही गलती हमको बहुत ज्यादा माइनस मार्किंग में ले जाता है। तो ये सब गलती नहीं करना है। चलिए देखिए क्या कह रहा है, क्या कह रहा है, सातवाहन शासक गौतमीपुत्र शातकर्णी ने कहा था कि उसके विच्छिन्न होते हुए, यानी कि उसके विच्छिन्न चतुर्वर्ण, यानी चतुर्वर्ण का अर्थ चार वर्णों की व्यवस्था को फिर से स्थापित किया। कौन किया था? गौतमीपुत्र शातकर्णी ने। यहाँ पे नाम देखिए, गौतमीपुत्र शातकर्णी का नाम आता है, किया था। और, और क्या कह रहा है, वर्ण संकर, यानी कि वर्ण और वर्ण और जातियों को सम्मिश्रण को रोका, यानी कि वर्ण संकर को रोका। इसी कारण इसे इसी कारण इसे क्या कहते हैं, वर्ण व्यवस्था का रक्षक कहा जाता है। क्या कहा जाता है? वर्ण व्यवस्था का रक्षक कहा जाता है। चलिए देखिए, मौर्यों के बाद दक्षिण भारत में सबसे प्रभावशाली राज्य कौन था? यानी कि ये तो प्रश्न बहुत ही आसान है। अब बात कर रहा है किसकी बात कर रहा है? सातवाहन की बात कर रहा है। यहाँ की देखिए चोल चेल पांडव तो, तो दक्षिण में था, लेकिन उस समय तो पल्लव था नहीं, उस समय चालुक्य था नहीं, चोल तो था ही, चोल चेर पांडे था, लेकिन चोल की बात नहीं हो रहा है। यहाँ पे सबसे शक्तिशाली की बात कर रहा है मौर्यों के बाद, तो ये कौन था? सातवाहन था। चलिए बात करें सातवाहन वंश की स्थापना किसने किया था? तो सिमुक ने किया था। राजधानी की बात करें तो प्रतिष्ठान या पैठन भी कहा जाता है। तो कई बार ऑप्शन में प्रतिष्ठान रहेगा, कई बार पैठन रहेगा, तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है, प्रतिष्ठान मानना है। देखिए मौर्य के बाद दक्षिण भारत में सबसे प्रभावशाली राजा सातवाहनों का, किसका? सातवाहनों क्या था। पुराणों से, यानी पुराणों से इस वंश के संस्थापक का नाम मिलता है सिंधुक या शिमुक या सिप्रक। क्या कहता है? देखिए इतिहास जब पढ़ेंगे ना तो कई सारा नाम आता है, आपको कंफ्यूज नहीं होना। कहीं पर अगर सिंधुक सिंधुक भी लिखा रहा है या सिमुक लिखा रहा है या सिप्रक भी लिखा रहा है, तो तीनों एक ही व्यक्ति का नाम है, बस कहीं कहीं हर, हर बुक में देखेंगे अलग अलग तरीके से लिखा रहता है, क्योंकि वो किसी न किसी सोर्स के माध्यम से लिखते हैं। तो जैसे कहते हैं ना, किसी का नाम, मान लीजिए मेरा नाम दीपक है, तो कहीं पर कोई दीपका भी बोलाता है, कहीं पर कोई और थोड़ा सा कुछ नाम को टेढ़ बेढ़ कर देता है, तो इस तरीके से उस राजा का भी नाम थोड़ा बहुत इधर उधर करके लिखा रहता है। तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है, आप आराम से मार सकते हैं सिमुक, सिंधुक या क्या था एक ऑप्शन सिप्रक था, तो ऐसे कर, मार सकते हैं। देखिए जिसने क्या कहा, जिसने कण्व वंश के राजा सुशर्मा, सुशर्मा को वध करके अपना क्या किया, अपना शासन स्थापित किया। यानी कहने का अर्थ है जो कण्व वंश के राजा सुशर्मा था उसका हत्या करके सातवाहन वंश की स्थापना किया था। किस तरीके से हुआ था स्थापना, तो आपको पीछे पीछे आपको पता भी है कि कैसे कैसे हुआ था। चलिए फिर देखिए सूची वन को सूची टू से सुमेलित करना है कि मैच मैच लिस्ट, यानी कि लिस्ट वन और लिस्ट टू को क्या करना है, यानी कि क्या करना है, मिलाना है कि किसका किसका कौन किससे मिलता है। ऐसे प्रश्न को करना बहुत ही आसान तरीके से सिखाए थे, हमको उम्मीद है कि ऐसा प्रश्न तो आप एक भी गलत नहीं करेंगे, ये कंफर्म। अब आप मेरे तरफ से, हम आपके तरफ से हम बोल रहे हैं कि आप गलत नहीं करेंगे तो नहीं करेंगे। कैसे करना है प्रश्न को, फिर से आप ही के तरीके से हम कर रहे हैं। देखिए इसमें कम से कम हमको एक तो पता होना चाहिए। मान लीजिए हमको गंधार कला के बारे में नहीं पता है, ठीक है, मान लीजिए नहीं पता है, वैसे हमको पता है लेकिन आपके तरीके से हम सॉल्व कर रहे हैं तो हम बता रहे हैं। मान लीजिए हमको गंधार कला के बारे में नहीं जानकारी है, लेकिन जूनागढ़ शिलालेख के बारे में पीछे अभी तुरंत बताएं तो ये तो आप भूलेंगे नहीं, ये तो निश्चित ही आपको पता होगा। जूनागढ़ शिलालेख की बात करें तो ये किससे मैच करता है, रुद्रदामन से, क्योंकि अभी तुरंत आपको बताए थे कि जूनागढ़ अभिलेख जो गुजरात में पड़ता है वो रुद्रदामन से संबंधित है। तो हमारा ऑप्शन बी का हमारा फोर हो गया। अब देखिए हम ऑप्शन पे आते हैं, बी का फोर, बी का थ्री, बी का फोर, बी का फोर, बी का वन। तो हमारा दो ऑप्शन तो पहले कट गया, पहले से हमारा क्या हुआ, दो ऑप्शन हमारा पहले कट गया, option number four, option number first cut गया। अब हमारे पास बचा दो ऑप्शन। अब दो ऑप्शन में कौन सा ऑप्शन हमारा सही है, देखिए देखिए बात करें गंधार कला की, तो गंधार कला को जो देख रेख किया था वो कौन किया था, कुषाण किया था। कौन किया था, कुषाण किया था। यानी कुषाण के काल, कुषाण के शासनकाल में गंधार कला का विस्तार देखने को मिलता है। देखिए तो बी हमारा ए का क्या होगा, ए का थ्री हो गया। देखिए पहले ऑप्शन हमारा ए का थ्री है, बी का क्या, ए का क्या है, टू है, तो हमारा दूसरा ऑप्शन भी कट गया, हमारा आंसर तुरंत निकल के आ गया। क्या ऑप्शन आंसर निकल के आया, सी, यानी कि three four one two, three four one two, यानी थ्री फोर वन टू। देखिए मलिंद पन्हों की बात करें तो मिनांडर से संबंधित है, और तक्षशिला लेख की बात करें तो यानी पथिक से संबंधित है। देखिए ऐसे प्रश्न को करना कितने आसान है, कितने सरल तरीके से आपको समझाएं और आप आराम से कर ले जाएंगे, कहीं कोई दिक्कत नहीं होगा ऐसे प्रश्न को करने में। तो हमारा देख लिए कैसे ऑप्शन मैच किया। चलिए देखिए आज का इक्कीस नंबर प्रश्न क्या है, कह रहा है कि अफगानिस्तान का बमियान यानी कि बमियान प्रसिद्ध था। ये चीजें आपको याद रखना है। जब जब आप ये कई बार चर्चा में चर्चा में भी था और ये पूछा गया किससे संबंधित है, तो बौद्ध प्रतिमा के लिए संबंधित है। किससे संबंधित है, बुद्ध प्रतिमा के लिए संबंधित है। तो आपको ये सब चीजें फैक्ट वाली चीजें आपको जानकारी रहना जरूरी है। चलिए देखिए आज का 22 नंबर प्रश्न है, जो कला शैली भारतीय और यूनानी यानी कि इंडिया, इंडिया हो गया, इंडिया एंड ग्रीक दोनों का जो मिक्सचर है यानी कि दोनों का जो मिक्सचर आवृत्ति है उसको क्या कहते हैं। यानी कि प्रश्न कर रहा है जो कला शैली भारतीय और यूनानी जिसको हम ग्रीक भी कहते हैं आकृति का सम्मिश्रण है उसे, उसे हम कहते हैं, उसे क्या कहते हैं? शिखर कहते हैं, गंधार कहते हैं, वेरा कहते हैं, नागर कहते हैं। देखिए नागर शैली, द्रविड़ शैली, बेसर शैली, आपको ये तीन शैली, नागर शैली की बात करें तो नॉर्थ इंडिया में था, द्रविड़ शैली की बात करें तो यानी कि साउथ इंडिया में था, और बेसर शैली की बात करें तो नॉर्थ और साउथ दोनों के बीच वाला जो भाग था वहां था। ये सब चीजें आपको बताएंगे आगे। चलिए देखिए यहाँ पे बात करें भारतीय और यूनानी शैली दोनों का मिश्रण है, तो बात करें गंधार कला शैली जो है भारतीय और यूनानी दोनों का मिक्सचर है। चलिए देखिए भारतीय और यूनानी आकृतियों का सम्मिश्रण शैली गंधार है। क्या है? गंधार शैली है। इस कला के, इस कला शैली के यानी कि इस कला शैली के मुख्य संरक्षक कौन थे? शक एवं कुषाण थे। कौन थे? शक एवं कुषाण थे। किसके? गंधार कला के, कला के संरक्षक थे। इस कला का विषय मात्र बौद्ध होने के कारण यानी कि मात्र बौद्ध होने के कारण इसे यूनानी बुद्ध यानी कि ग्रेट बुद्धा यानी कि ग्रेट यानी कि यूनानी बुद्ध, इंडो ग्रीक यानी इंडो ग्रीक या ग्रीको यानी क्या कहते हैं ग्रीको रोमन भी कहा जाता है। तो आपको याद रखना है कि गंधार यानी कि बौद्ध होने के कारण इसको इंडो ग्रीक भी कहा जाता है। चलिए देखिए प्राचीन काल के भारत पर आक्रमणों के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा एक सही कालानुक्रम है? सही काला कालानुक्रम है। देखिए आपको ये सब चीजें बताए थे कि ऐसे ही प्रश्न आपके परीक्षा में बनेंगे। काल क्रम अनुसार सजाइए, मिलान चीज कर, मिलान चिन्ह करिए, कारण कथन का परीक्षण करिए, तो ऐसे प्रश्न आपको देखने को मिलेगा। 50 प्रश्न में कम से कम 30 प्रश्न तो आपको ऐसा ही देखने को मिलेगा। 15 से 20 प्रश्न ही होगा जो एकदम लॉलीपॉप प्रश्न होगा जो आप देखते मात्र बना लेंगे, लेकिन 30-35 प्रश्न तो ऐसे होंगे जो आपको सोचने पे मजबूर कर देगा कि इसका आंसर क्या हो सकता है। तो चलिए देखिए आपको पीछे बताए थे कि कैसा क्रम था। सबसे पहले बताए थे इंडो ग्रीक, क्या बताए थे? इंडो ग्रीक, जो आपको शुरू से ही बताते आ रहा है, इंडो ग्रीक हो गया। इसके बाद कौन था? शक था, अभी तुरंत पीछे भी बताए थे। इसके बाद कौन था? पार्शियन था। कौन था? पार्शियन था। इसके बाद कौन था? इसके बाद बात करें तो कौन था? कुषाण था। कौन था? कुषाण था। तो आपको ये सब चीजें याद है। इंडो ग्रीक, इंडो ग्रीक का ही यूनानी नाम भी कहते हैं, इसको हम यूनानी भी कहते हैं, यूनानी भी कहते हैं, इन्हीं का नाम है यूनानी। तो आपको कंफ्यूजन है। देखिए इंडो ग्रीक के बाद शक आया, यूनानी के बाद शक आया, शक के बाद कुषाण आया, नहीं पार्शियन आया, तो यहाँ पर ये तो गलत हो जाएगा। यूनानी कुषाण शक, ये तो हमारा पहले गलत होगा, क्योंकि देखिए यूनानी, यूनानी के बाद यानी कि यूनानी के बाद क्या आएगा, डायरेक्ट हमारा कुषाण पे आएगा, तो ये तो हमारा पहले गलत हो गया। इसके बाद शक, ये गलत होगा, शक यूनानी कुषाण, ये भी हमारा गलत हो गया। शक हो गया, एक मिनट, शक हो गया, कुषाण हो गया, यूनानी। देखिए यहाँ पर अगर बात करें ऑप्शन के हिसाब से बनाएंगे तो ऑप्शन के हिसाब से तो हमारा पहला ऑप्शन ही हमारा सही होगा। कैसे सही होगा पहला ऑप्शन? देखिए कैसे सही होगा, इंडो ग्रीक शक पार्शियन, यहाँ पर पार्शियन होना चाहिए, पार्शियन होना चाहिए, पार्शियन, और यहाँ पे कुषाण। तो देखिए किस तरीके से सही होगा, आप समझ गए ना, समझ गए कि किस तरीके से हमारा ये आंसर सही हुआ। तो चलिए अब देखिए हम नेक्स्ट नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं और प्रश्न नंबर 24 पे चलते हैं। एक मिनट, देखिए अब प्रश्न नंबर 24 पे चलते हैं। देखिए क्या कह रहा है 24 नंबर प्रश्न, निम्न राजवंशों में सबसे पुराना राजवंश कौन था? देखिए बात करें चालुक्य के, राष्ट्रकूट के, पल्लव के, तो ये सब इसके बारे में आगे चर्चा करेंगे। अगर यहाँ पे सबसे पुराना की बात कर रहा है तो सबसे पुराना हमारा कौन था? सबसे पुराना हमारा सातवाहन वंश है। चलिए देखिए आंध्र सातवाहन राजाओं की सबसे लंबी सूची किस पुराण में मिलता है, यानी कि किस पुराण से हमें आंध्र सातवाहन के बारे में जानकारी मिलता है। बात करें अगर हम बात करते हैं, अगर हम विष्णु पुराण की बात करते हैं, विष्णु पुराण की, तो विष्णु पुराण से हमें किसके बारे में जानकारी मिलता है? विष्णु पुराण से हमें मौर्य वंश के बारे में जानकारी मिलता है। अगर बात करते हैं, अगर बात करते हैं हम वायु पुराण से किसके बारे में जानकारी मिलता है, तो गुप्तों के बारे में जानकारी मिलता है। किसके बारे में जानकारी मिलता है? गुप्तों के बारे में जानकारी मिलता है। बात करें मत्स्य पुराण से किसके बारे में जानकारी मिलता है, तो मत्स्य पुराण से हमें जानकारी मिलता है सातवाहनों के बारे में। किसके बारे में? सातवाहनों के बारे में जानकारी मिलता है। चलिए देखिए बात करें सातवाहनों की राजधानी अवस्थित थी क्या? अमरावती में थी, ना दुर्ग में थी, ना देह में थी या दुर्ग में थी? तो बताइए कि नाडेह में थी या दुर्ग में थी। तो आपको बताया है कि जो सातवाहन थे उसकी राजधानी कहीं कहीं प्रतिष्ठान भी देखने को मिलेगा। क्या था? प्रतिष्ठान भी देखने को मिला, प्रतिष्ठान भी देखने को मिलेगा, कहीं पर पैठन भी देखने को मिलेगा, लेकिन उसी का नाम क्या है? उसी का नाम अमरावती भी है। क्या है? अमरावती भी है। तो आपको याद रखना ये सब चीजें, अमरावती भी उसी का नाम है। देखिए सातवाहनों की वास्तविक राजधानी प्रतिष्ठान या पैठन में अवस्थित है, जो आपको पीछे बताए हैं। पुराणों में इस राजवंशों को अर्ध अर्ध यानी कि आंध्र वृद्ध या आंध्र जातीय कहा जा कहा गया है। इसकी आरंभिक राजधानी की बात करें तो अमरावती मानी जाती है। क्या मानी जाती है? अमरावती मानी जाती है। चलिए फिर से देखिए, फिर से हमारा क्या है, निम्नलिखित को सुनिम्नलिखित कीजिए, यानी कि पुराण, यानी कि एक तरफ दिया है हमारा राजा का, एक तरफ दिया है राजवंश और दूसरा तरफ दिया है राजधानी। किस राजवंश का राजधानी क्या है, ये फिर से यानी कि मिलान चिन्ह वाला बात कर रहा है। देखिए बात कर रहे हैं शुंग वंश की, तो शुंग की राजधानी क्या था? पाटलिपुत्र था। एक हमारा क्या होगा, फोर होगा। यहाँ पे भी, यहाँ पे दो को नहीं है, ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, तो ये कट गया हमारा। बात करें सातवाहन की राजधानी क्या था, अभी तुरंत बताया था पैठन या प्रतिष्ठान या अमरावती रहेगा। तो बी का हमारा क्या हो गया, बी का हमारा हो गया थ्री, बी का हमारा थ्री, पहला ऑप्शन हमारा सही हो गया। क्या होगा, पहला ऑप्शन हमारा सही हो गया। बात करें बात करें सी का हमारा क्या होगा, सी का हमारा वहां टू हो गया और डी का क्या हो गया हमारा ए हो गया। तो इस तरीके से आप याद रखेंगे, ऐसे प्रश्न को ऐसे करेंगे आराम से हो जाएगा। चलिए देखिए निम्नलिखित को काल क्रम अनुसार व्यवस्थित कीजिए, सातवाहन, वाकाटक, चालुक्य। तब देखिए सातवाहन तो सबसे पहले आया था, इसके बाद कौन था सातवाहन के, आप आपको बताए थे कि सातवाहन वंश का जब समाप्ति हुआ था उसके कब्र पर वाकाटक वंश की स्थापना हुआ था, जिसके संस्थापक कौन थे, विंध्य शक्ति थे, जो आपको बताए भी थे। और इसके बाद करें, इसके बाद तो दूसरा नंबर ये हो गया, और उसके बाद आया था चालुक्य। तो हम क्या याद करेंगे, वन टू थ्री, कौन, वन टू थ्री, तो हमारा ऑप्शन नंबर डी जो है हमारा सही हो गया। चलिए देखिए उनतीस नंबर प्रश्न, राजा खारवेल का नाम जुड़ा है, यानी कि राजा खारवेल जो था उसका नाम किससे जुड़ा हुआ है? ऑप्शन दे रहा है गिरनार के स्तंभ लेख से, या जूनागढ़ स्तंभ लेख से, या हाथी गुम्फा अभिलेख से, या सारनाथ लेख से। तो आपको कई बार बताएं कि राजा खारवेल का नाम आए तो आप तुरंत मारेंगे हाथी गुम्फा अभिलेख। क्या मारेंगे? हाथी गुम्फा अभिलेख, जो कहा कलिंग राज खारवेल में अवस्थित है। चलिए देखिए क्या कह रहा है, कलिंग नरेश खारवेल, यानी कलिंग नरेश खारवेल निम्न में से किस वंश से संबंधित है? प्रश्न को ध्यान से पढ़िएगा। ऑप्शन दे रहा है चेदी वंश से, कलिंग वंश से, कदम्ब से या हर्यक से। देखिए हर्यक तो होगा नहीं, हंड्रेड परसेंट हर्यक नहीं होगा, आपको भी पता होगा। कदम भी नहीं होगा। और देख रहे हैं यहाँ पे क्या करे, कलिंग नरेश खारवेल नाम है इसका कलिंग, तो इसका ये नहीं कि कलिंग वंश से संबंधित है, ये चेदी वंश से संबंधित है। किसे है? चेदी वंश के एक राजा थे कलिंग राज खरवेल। यहाँ पे कलिंग इसलिए ऑप्शन दिया है, आपको फंसाने के लिए कलिंग ऑप्शन में दिया गया है, लेकिन ये कलिंग वंश से संबंधित नहीं है, इसका नाम है कलिंग, तो किससे संबंधित है? चेदी वंश से ये संबंधित है। चलिए आज का इकतीस नंबर प्रश्न हमारा क्या है? आज का इकतीस नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित राजाओं में से किसका, किस यानी किसका जैन धर्म प्रति भारी झुकाव था, यानी कि कौन सा राजा था जिसका झुकाव जैन धर्म के तरफ बहुत ज्यादा था? तो ये राजा हमारा कौन था? कलिंग राज जो खरवेल थे वही जैन धर्म को बहुत ज्यादा मानते थे। देखिए दशरथ नहीं, दशरथ नहीं था, बृहद्रथ मौर्य वंश का राजा था, नहीं था, हु, हुविष्क नहीं, ये भी नहीं था। कौन था हमारा? खारवेल था। कौन था? तो खारवेल था। तो चलिए आज जितना भी प्रश्न बनने वाला था मौर्योत्तर काल से उन सभी प्रश्नों को देखे, आप बहुत बारीकी से देखे हैं। और अगर आप अगर देखिए सबसे पहले आप थ्योरी वाला पार्ट को देख लीजिए। थ्योरी वाला पार्ट को आप देखने के बाद क्या करेंगे, शॉर्ट नोट्स बनाएंगे। शॉर्ट नोट्स को एक बार दो चार पांच बार जब आप पढ़ लेंगे, इसके बाद जब इस प्रैक्टिस सेशन को आप देखेंगे तो आपसे निश्चित ही हर प्रश्न बन जाएगा। और जब आपसे प्रश्न बनेगा देखिएगा आपके अंदर कितना कॉन्फिडेंस आएगा, आप खुद कहेंगे कि पचास में चालीस प्रश्न भी कर लेंगे। और जनरल टेस्ट में जो दस बारह प्रश्न आएगा, दस के दस, अगर बारह पूछा गया तो बारह के बारह, अगर दस पूछा जाएगा तो दस का दस आप करके आएंगे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में गुप्ता साम्राज्य के साथ। गुप्ता साम्राज्य से जितने भी प्रश्न बनने वाला होगा उन सभी प्रश्नों को देखेंगे और बहुत अच्छे तरीके से देखेंगे। उसके बाद आपका एक भी डाउट गुप्ता साम्राज्य पे नहीं रहेगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद। तैयारी करते रहें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें।